रीडो लाइफ मशीन अरे वाह कमाल है यह सिफ अभी चार्स साल का ही है हाँ मैं तो अपना नाम अलग भाशाओं में लिख सकता हूँ देखिये हाँ अरे वाह तुम ही तुम बहुत ही समझदार हो आपको पता है मैं यह से बहुत आसानी से कर सकता हूँ माम मैं आपको दिखाता हूँ 20 माइनस 10 होते है 10 क्यों मैंने तही जवाब दिया ना और बताता हूँ 2 इंटू 1 होते है 2 जाओ और जाकर वहाँ खड़े हो जाओ यह तो बहुत गलत बात है मैं उसके ज्याना समझदार हूँ मुझे बहुत कुछ आता है लेकि मोब मेरी दार्यूस कभी करती ही नहीं है वह इसलिए क्योंकि तुम सिफ्ट क्लास में हो ना तो तुम्हें तो यह सब आता ही होगा काश में भी बच्चा होता तुम्हारी अर्पदे तो बच्चो वाली ही है काश में चाहसालता होता और बहुत ही जnéरे समझदार होता बोलो ऐसा हो सकता है सचका को तो ऐसा हो सकता है क्या सच पैं रिडू लाइफ मशीन क्या रीडू लाइफ मशीन पता है कभी कभी हम ऐसे सोचते हैं ओ काश मैं ऐसा कर पाता ऐसे में ये ग्याजट बहुत काम आता है क्यूंकि ये ग्याजट हमें आसानी से उस वक्त में ले जाता है ताकि हम सब कुछ ठीक कर पाए हां क्या मेरा दिमाग अभी जैसा ही रहेगा बताओ हां बेकुल तभी तो तुम वो गर्दी दोबारा नहीं करोगे लोबिता बहुत मज़िदार आइडिया है तो तुम कितने साल के बनना चाहते हो मैं बताता हूं चार साल मुझे पता था तुम चार साल ही कोगे हां बस हां परानी आदितासा हो गई अरी बाप बहुत मसा है रहा है है नोबितारु को तुम क्या कर रहे हो बताओ हम चुपन चुपाई केल रहे हैं तुम्हारी बारी थी अगर तुम आमें नहीं डूनों के तो हमें बिल्कुल में मज़ा नहीं आएगा जियान सुन्यों और चिजुका अरे वाँ यह लोग किते छोटे हैं प्यारी लग रहे हैं जियान को चार सा की उनों में भी गुस्टा आता है देखो तुम उसमें गुस्टा मत करो जियान समझ गई तुम शिजुका तबी से अच्छी है मेरी प्यारी दोस्त लोगों ने मुझे अभी से परिशान देना शुरू कर दिया चलो से परिशान मत करो मिलकर कोई अच्छा सा गेम केलते हैं चलो ना क्यों ना हम स्कूल स्कूल खेलें मैं बनूंगी टीचर नहीं मैं बनूंगा टीचर सीचर मैं बनूँगा क्योंकि मुझे लिखना भी आता है मुझे भी लिखना आता है सुनियो मैं भी लिख सकता हूँ समझे चलो देखते हैं हम सब क्या क्या लिख सकते हैं सुनियो शीजुका जीयान नोबिता क्या तुमें भी लिखना आता है नोबिता जरूर कुछ गड़बर है ऐसा तुम बिल्कुल भी नहीं हो सकता है मुझे सचनी लिख में आता है देखो तुम जुट बोल रहे हो बिल्कुल सही कहा इस बात का पैसला तो कोई बड़ा ही कर सकता है जरा सुनी अंकर क्या ये जो लिखा वा है क्या तुम ने लिखाया नोबिता बताओ मैंने लिखा प्लीज बताइए ना अंकर जी आरे मां तुम तो बहुत ही समझदार हो मैं मानी नहीं सकता कि वो नोबिता ने लिखा है तुछ गरवर है हम तुमें नहीं छोड़ेगे नोबिता अरे लगता है नोबिता ने फिर से कुछ किया है चलो जर्था अरे ये तो कुछ न कुछ करता ही रहता है आखे तुम ये सब क्यू करते हो नोबिता बताओ मुझे नोबिता बेटा तुम ऐसा क्यू करते हो आंकी पैसे इसमें नोबिता की कोई भी गलती नहीं थी इन दोनों ने इस परिशान किया था अच्छा ऐसा था क्या ये सब कैसे नहीं सब्सक्राइब मैंने नहीं थोड़े से दर्कार दिया था इन पर जूड़ी दवाई लगा दीजिये नोबिता तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था बेटा ऐसी लगत तो नोबिता ने पहली बार की है देखो बेटा जो अच्छे बच्चे होते हैं वो शरारत नहीं करते अरे मैं आपको अपने बारे में बता देता हूँ Society for Prodigy Education Research में आप से आपके बेटें के बारे में कुछ बात करनाचाथा हूँ जो केवाण चार साल की उमर में ही बहुत अच्छा लिखना जान गया क्या आप बताएंगी क्या वो लिखना जान गया समय सब और तुम दे लिखने गिए हैं आपको गलत पहमी हूई होगी अब ये बताओ, ये सब मिलकर कितने होएं? वाँ, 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 इसलिए तो मुझे चकित कर दिया, मेरे सारे एक्जाम्स के बाद मुझे यकीत ही होता कि ये सिर्फ चार साल का है, कमाल है, इसकी ताकत और समझदारी बिलकुल तारीश के पादिल है, बच्पन से, ये एक सेकिंड क्लास के बच्चे की जितना तेस है, लेकिन मैं तो फिफ्ट क्लास में हूँ, क्या, क्या ये सच है, उन्होंने इससे कुछ सवाल पूछ और कहा कि ये बच्चा तो कमाल का है, वह, एक दम लाजवाब, तुम बहुत अच्छी हो नोबिता, मैं बहुत खुश हूँ, क्या ये एक प्रोफेसर बनेगा, या कुछ और बनेगा, ये बड़ा होकर एक बहुत बड़ी कंपनी का मालिक बनेगा, नोबिता, तुम कमाल हो, नोबिता, तुम्हे बात्रूम जाना है, हाँ, हरी, तो खुद जा रहा है, ये इसके लिए अच्छा है, ये अभी से ही समझदार बच्चा है, देखो, तुमने बहुत मज़े कर लिए, अब वापस जाने का वक्त आ गया है, तो चले, क्या, बापस आ जाओ, क्यूँ, सब देखो कितना खुश है मेरे से, मैं यही पर रहे का चमत्तारी बच्चा बनूगा, नहीं, तुम ऐसा नहीं कर सकते हो, क्यूँ, मैं जीनियस हूँ, उनका कहना है कि मैं बड़े होका प्रोफेसर या गवर्मन्न मिनिस्टर बनूँगा, समझे, बात समझने के कोशिश करो, यह ना मंकिन है, ऐसा नहीं हो सकता है, यह चूट है, देखो, मैं यह कहना चाहूँगा, मैं यह सुनना चाहता हूँ, अब तो मेरे पास एक ही रास्ता है, तुम खुद अपनी आँखो से ही देख लो, जाइब जीनि, देखो कि तुम बड़े ह होगे तो क्या होगा, सबसे पहले हम फिर्स क्लास से शुरू करते हैं, वा टिमू, यह लो तुम्हारी दीजर तुम्हें टेस्ट पेपर दे रहे हैं, लो बिता नोबी, वा, तुम्हारे फिर से फुल मार्स आए हैं, क्या फिर से आ गए, आओ, मॉप, देखो मेरी आंसर श मुझे पता है तुम्हें फुल मार्स मिले होगे, बेटा, जैने जा रहा हूं, वा बेटा, तुम्हें वो किताब नहीं पढ़नी है, वा、 बहुत असान है, और बोरिंग भी, तो मैं नहीं पढ़ honगा, मेरा समझदार बेटा, मैं जा रहा हूं, मुझे लगता है कि आए दो इसे बड़ी क्लास में भीजने को कहना चाहिए क्या वाँ अच्छे तुमने कर दिखाया बहुत बढ़िया तुमने आज तो वागई में कमाल कर दिया ये तो बहुत आसान्धा जिया क्या सच में अरे वाँ ये तो लाजवाब है इसमें खराबी कमाल है अगर तुम मेरे साथ वापस नहीं आये तो तुम्हारी जिंदगी ऐसे हो चाहे की नोबता मैं ऐसा लगता है कि ये सब हमारी खरती है हमने शायद उतसे कुछ स्यादा है उमीदेवान रखी थी अगर देखते हैं कि तुम बड़े होकर क्या करोगे बस मेरे बहुत देख लिया अब और नहीं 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 तुम्हार स्वाकत है मैं आ गया मुझे उमीद है कि तुम्हें ये बात अब समझ आ गई होगी कि मेहनत कि ये बिना काम्याभी नहीं मिलती है हाँ मैं पढ़ने जा रहा हूँ डोरे महुत अच्छे नोबता तुम अभी तक अपना होंबा की हाँ अरे ये तो पढ़ाई कर रहा है मुझे तो याकीन नहीं हो रहा हूँ उसने कहा कि वो पढ़ाई कर रहा और काम्याभाद भी बनेगा सुनकर तो मैं भी हैरान हो गया था लेकिन यही सच है मा अभी ये कैसे हुआ लगता है ये अपने असली रूप में वापस आ गया